पूरी की पूरी लक्षमी कांथ करने की कोशिश कर रहे हैं इंडिया में जो कानून होता है वो बनता कैसे है How does the law becomes That is the process वो आज का हमारा agenda रहेगा Just to understand where we are हमारा लोकस क्या है हम understand करते है Lecture no.26 से 26 वे lecture में हमने Parliament के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया था And from there on Parliament जो कि हमारी लक्षमी कांथ का सबसे बड़ा और सबसे महत्वपून और जिससे सबसे maximum number of questions गलत होने की संभावना होती है वो वाला chapter है राज्यसभा, उसकी membership, qualifications उस पर presiding officers कौन-कौन से होते हैं speaker, chairman, deputy speaker इनको select कैसे किया जाता है इनको हटाया कैसे जा सकता है ये process हमने सीखे थे In the lecture no.28 and the 29th हमने दुनिया की सबसे boring classes की थी जिसमें हमने basically dictionary खोली थी और jargon words के बस meaning सीखे थे lecture no.28 में sessions of parliament यानि की summon होना, prorogue होना, dissolve होना इस परकार से जो meaning होते है सिर्फोर से dictionary meaning and similarly were the devices of the parliamentary proceedings equally the same thing की जीरो आवर क्या होता है question hour क्या होता है ये motion, प्रस्ताव, resolution ये कैसे introduce किये जाते है what is all this, ये होता क्या है बहुती subtle था, बस थोड़ा सा boring था in the sense की it was interesting but उसको आपको visually देखने में जादा मज़ा आएगा which I actually advise you to do so luckily enough we are far away from that now we are actually entering the territory of the more interesting and the fun conceptual issues again conceptual issues in the sense हम आज करेंगे legislative procedure we will try to understand की देश के अंदर भारत के अंदर हमारे हां पर कानून कैसे बनता है दो parliament जो भी सीख रहा है उसको एक बार recommend वापिस कर देता हूँ Lincoln नाम की एक cinema है 2012 में Stephen Spielberg के द्वारा बनाया गया जिसमें Daniel Day Lewis Abraham Lincoln का role play करते है वो ज़रूर देखेगा specifically जिसको quality पढ़ने में interest है उस पूरा का पूरा जो cinema है उसमें premise यह है कि जो कानून है slavery को abolish करने का जो कानून अमेरिका ने पास किया था वो पूरा का पूरा वो process दिखाते है कि वो pass कैसे किया था it's a brilliant movie you should watch it to understand the parliamentary proceedings इंडिया में कुछ-कुछ उसी परकार का almost system होता है law को pass करने का let us start with the law process India's legislation, कानून बनाना हमने जब parliament पढ़ना start किया था तो हम शुरुवात से जानते है कि हमारे जो government होती है उनके तीन हमारे main aim है एक तो executive हो गया जो कि हम government, council of ministers, prime minister, president और vice president के दोरा पढ़ चुके है दूसरा हो गया legislative जो कि अब हम parliament के दोरा पढ़ रहे है इसके बाद आएगा judiciary we'll jump to there so आप लोगों ने जब भी आप legislations में जब भी आप parliament के chapter पढ़ोगे तो दो word सुनाई देंगे bill और act act का मतलब होता है law कानून बन जाना और कानून बनने से पहले जो paper होता है या फिर जो document होता है उस document को कहा जाता है bill यानि कि अगर आप किसी भी चीज़ को कानून बनवाना चाहते है you want something to be law तो आप क्या करेंगे आप parliament के अंदर एक document produce करेंगे लोकसभा के सामने और राज्यसभा के सामने जिसमें लोकसभा और राज्यसभा के सारे के सारी लोग बैठ कर discuss करेंगे फिर उसके बाद उस पर vote करेंगे अगर सब इस बात से majority अगर इस बात से सहमत है कि आपका जो ये document है ये कानून बनने के लायक है तब उसको बोला जाएगा कि आपका जो document है वो pass हो गया उस document को दोनों की दोनों सदन pass करने के बाद President के पास भेज देंगे sign करने के लिए and the moment the President signs आपका जो document है उसको कह दिया जाएगा act बन चुका है वो कानून बन चुका है law बन चुका है उस President के sign से पहले वो जो document है उसको bill कहा जाता है bill हमारे देश के जो राज्य सवा और लोग सवा जो parliament है उनके अंदर जब भी कानून बनता है तो सिफ चार प्रकार के bill होते है ordinary bill, money bill, financial bill और constitutional bill आज हम ये देखेंगे कि ये जो चारो के चारो बिल हैं कानून बनने के लिए इनको क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है ordinary money, financial वाले bill का constitutional bill का हम lecture number पहले एक बर जो constitutional amendment जो हमने chapter पड़ा था which is the chapter 10th of the Lakshmikant उसके अंदर हम कर चुके हैं तो हमारा focus आज ordinary bill कानून कैसे बनता है money bill कानून कैसे बनता है and financial bill कानून कैसे बनता है इसके उपर रहेगा let us start it the legislative procedure is identical in both the houses of the parliament यानि कि जो भी process होता है एक bill का कानून बनने का एक देखिए bill, एक document होता है जिसके अंदर सारे के सारे कुछ किसी भी चीज के बारे में कोई provisions लिखे जाते हैं जैसे कि suppose कीजिए कि आपको Motor Vehicle Act यानि कानून में ये बाते डालनी है कि अगर देश में कोई red light तोड़ता है तो उसके उपर कितने रुपे का चलान होना चाहिए ये बात तब तक नहीं हो सकती तब तक कानून ना बन जाए पूरे देश के लिए एक uniform कानून बनेगा तब ही ये basically बात आप पुलिस है जो implement कर पाएगी पुलिस is the executive authority जो की law को implement करती है ये चीज करने के लिए आपको एक document बनाना पड़ेगा बिल बनाना पड़ेगा जुसमें इस सारी की सारी details लिखनी पड़ेगी ये क्या होता है हमारे पास दो सदन है राज्य सवा और लोग सवा दोनों के दोनों सदन के अंदर जब बिल जाता है तो same process follow करता है ठीक है It's an identical process context बताता हूँ है जब identical नहीं होगा जब identical होता है इसी चीज को हम prelims की नजर से देखेंगे Every bill has to pass through the same stages in each house A bill is a proposal for legislation and it becomes an act or law when duly enacted मतलब की एक जो bill होता है वो जो bill जिस चीज को हम बार-बार bill कह रहे हैं It's a document Basically एक proposal है कि इस चीज को कानून बना दिया जाए और जब तक वो दोनों house pass करके President उसके ओपर sign नहीं कर देंगे तब तक वो basically law नहीं बन सकता यानि कि आपके देश में जितने भी law है वो सारे के सारे law तब बनते हैं जब लोकसभा उन्हें पास करती है राज्यसभा उन्हें पास करती है और फिफ प्रेजिडेंट उसके उपर sign कर देते हैं ये तीन आपको process की जो steps हैं ये तीनों के तीनों पता है अब हमारा जो legislative procedure पढ़ने का इरादा है वो ये जानना है कि लोकसभा में होता क्या है लोकसभा के पास होने بिल proposal बनने के बाद लोकसभा में पास होने तक का जो procedure है इसको कहा जाता है legislative procedure हम three steps जानते हैं कि लोगसभा का पास होना, राज्यसभा का पास होना और प्रेजिडेंट का साइन होना, ये तीनों चीज़े compulsory हैं law बनने के लिए, इसके पहले क्या है, उसको legislative procedure कहते हैं which we'll study today, बिल जब भी Parliament में introduce होते हैं, इनको दो परकार के बिल कहा जाता है, एक तो public bill ये हम पहले भी बात कर चुके हैं कि अगर हमारे लोगसभा या राज्यसभा में जितने भी elected parliamentary हैं उसमें दो परकार के लोग हैं इन 543 लोगों में से कुछ लोग member बन गए है council of ministers के, ठीक है, council of ministers के, council of ministers यानि की मंत्री पर, ये लोग council of ministers का कोई member कोई proposal देता है house के अंदर कोई bill introduce करता है कि मैं इसको कानून बनाना चाहता हूँ तो उसको कहा जाता है public bill क्यों public bill कहा जाता है क्योंकि ये 60 लोग ना government है they are the government, hence whatever they are introducing is basically on the behalf of the public, hence it is known as public bill or the government bill जो ये member of parliament है, ये elected है, परन्तु government का part नहीं है, ये जब bill करेंगे तो इसको कहा जाएगा कि एक private member ने अपना खुद का bill लाया है, just to differentiate between the government policies and the other member of parliamentary, ये distinction दी गई है, और सवाल ये होता है both are governed by the same general procedure, pass through the same stages in the house, दोनों के दोनों similar प्रकार से होते हैं, इनके बीच में difference देखिए, public bill जो होता है, वो minister introduce करता है nothing new about it, and private bill जो होता है, it is introduced by a member of parliament other than a minister, ये ही फरक है, इसके अलावा कोई भी फरक नहीं है इसमें, ये जो होता है, ये policies of the government क्योंकि council of minister का ही एक member है, जो कि इस bill को introduce कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि government जो है, उसने अपना sanction दिया है, इस bill को introduce कराने के लिए, hence it is usually the government policy of the day, it reflects the stand of the opposition party on public matter, private bill usually opposition party ही introduce करेगी, क्योंकि अगर government को करना है, government वाली party को करना है, तो उसके minister ही introduce कर देंगे, ये obviously इसके अंदर greater chance है, parliament में पास होने का, logically speaking, क्यों क्योंकि जब government introduce करती है तो उनको पहले से ही पता होता है कि इस bill पर हमें है, majority मिलेगी तभी वो introduce करते हैं, इसलिए वो पास होता है, जब भी government, minister जब भी कोई bill पास करता है, वो हमेशा पास होता है, अगर पास नहीं होगा तो सरकार गिर जाएगी, basically इसमें, obviously, जब प्राइवेट बिल होता है, यह बहुत कम चांस होते है, इनके पास होने के इस rejection of the house amounts to expression of want of parliamentary confidence may lead to its resignation, यानि कि मंत्रियों के दुआरा कोई अगर bill introduced किया है house में और house ने majority vote की और वो bill हार गया, proposal हार गया, house में majority ने बोला कि नहीं, यह bill गलत है तो basically इसका मतलब government को resign करना पड़ सकता है, इस से कोई फरक नहीं पड़ता है, private member का हार जाए, हार जाए ना MP को resign करना पड़ेगा, कोई problem नहीं है, its introduction in house requires seven days notice तो कोई भी नया कानून जब बनाना चाहते हैं, चाहे motor vehicle act हो गया, या फिर जम्मुएन कश्मीर reorganization bill हो गया, या फिर citizenship amendment act बिल हो गया, या फिर हमारे farmers bills हो गये, क्रशी कानून जो हो गये, agriculture bills जो हो गये यह सब के सब जो bills हैं, क्योंकि यह government, ministers ने introduce की हैं, तो कभी आपको पूरे पात साल में कोई introduce भी नहीं दिखे का private bill, so this is just from the prelims perspective, it is drafted by the concerned department in consultation with the law department, इसको private member अपना स्वयम खुद करके, draft करके लाता है, अपने साथ, अपने personally खर्चे पर, अपनी team के साथ मिलके, ठीक है, यह वाली बात होगी, that is it, इससे ज़्यादा इसके अधिक, इसमें कुछ जानने की जूरत नहीं है, सवाल यह है, कि जो Parliament के अंदर यह proposal आते हैं, कानून बनने के, यह total चार प्रकार के proposal आते हैं, ठीक है, एक तो सबसे पहले, ordinary bill, which are concerned with any matter other than the financial subject, ध्यान से सुने, यह total ना कितने दूसरा, एक जो कि पैसे से संबन्दित हो, money, financial matter से संबन्दित हो, और एक जे, एक दूसरा, जो जिससे financial matter से संबन्दित हो, तो total जो classification हैं, यह तीन classification है, यहाँ पर देखिए, तीन classification के उपर आते हैं, सबसे पहले, तो एक तो हो गया constitutional amendment bill, clear cut, ठीक है, दूसरे वाला हो गया, money bill, money है, money से ज़्यादा actually में better शब्द होगा कि ऐसा bill, जो कि पैसे से संबन्दित हो, finances से संबन्दित हो, finances, money, ऐसा कुछ हो, ठीक है, दूसरा, other than money, other than money, जिसमें पैसे से संबन्दितना हो, total यह तीन bill है, ठीक है, और यहाँ पर financial bill में दो bill आगे, एक money bill, एक financial bill, जो कि एक specifically technicality है, हमारे constitution की, money और finance में क्या फरक होता है, इन दोनों को हम समझेंगे, तो total होगे, 4 ordinary bill, एक तो constitutional, उसमें clear cut की समीधान को amend करने के लिए, वो bill आगे बढ़ रहा है, ऐसा कानून introduced किया गया है, which will change the constitution, done, complete, उसके बाद दो ही परकार के, या तो पैसे से सम्मंदित, या पैसे से नहीं सम्मंदित, पैसा मतलब सरकार का जो पैसा होता है, उससे सम्मंदित, या उससे नहीं सम्मंदित, tax, expenditure, revenue, इनसे सम्मंदित, या फिर उससे नहीं, अगर नहीं है, तो वो ordinary bill हो जाएगा, ठीक है, और अगर पैसे से सम्मंदित होगा, तो फिर दो परकार से हो सकता है, एक तो money bill हो सकता है, और एक financial bill हो सकता है, जिनके बीच का जो technical difference है, वो हम आज देख लेगे, ठीक है, अब सबसे पहले, constitutional amendment bill में confusion मत होईएगा, constitutional amendment bill से सम्मंदित, जो पूरोगा पूरा chapter है, हम पहले lecture में कर चुके है, हमारा focus रहेगा सिफ इन तीन के ऊपर, and to be more precise, legislative procedure जो होता है, वो दिन बे दिन, ordinary bills के context में ही पढ़ा जाता है, ठीक है, ordinary bills, नाम ordinary है, law ordinary नहीं होते हैं, ठीक है, law extraordinary भी हो सकते हैं, दुनिया भी बदल जाती है उन law से, तो ordinary bill सिफ कहने का मतलब है कि इन तीनों के अलावा जो bill होता है, उसको ordinary bill कहा जाता है, so first is ordinary, second is money, which is a technical definition, हमारे article 110 के अंदर constitution में एक list दी हुई है, उस topic से समंदित कोई bill है, तो उसको money bill कह देंगे, and then the financial bill, उन topic से अलग कोई bill होता है, तो उसको financial bill कहा दा जाता है, and then the constitutional amendment, let's try to understand कि जो यह ordinary bill होता है, यह pass कैसे किया जाता है, which follows a very very simple तरीका, एक बड़ा simple सा system इनका काम करता है, बिल को, and this is it, और पूरी class खतम हो जाएगी यह अगर slide खतम हो जाती है तो, देखियो, bill यानि की proposal है, एक minister ने बनाया, document बना लिया, उसको सबसे पहले जब Parliament में introduce करते हैं, हमारे जो speaker हैं, तभी हमने उनके बारे में पढ़ा था, उनकी permission से, first reading, एक बार reading करते हैं, which is technically, नाम से first reading का यह मतलब नहीं है, कि सब बैठके पढ़ रहे हैं, जो minister introduce करेगा, वो basically suppose कीजी, अपना document लेगा, और उसका title और उसका purpose पढ़ देगा, इस चीज़ को first reading कहा जाता है, simple, इससे जादा कुछ नहीं है, उसके बाद, आगे बढ़ते हैं, second reading, अच्छा, यह पूरा का पूरा detailed system है, यह reading की बजाए, यह और भी ज़्यादा detailed analysis है, ठीक है, second reading का मतलब है, कि जो document या, जो bill, अब bill ही बोलते हैं, उसको document से confused नहों हो जाए, जो bill, कोई भी minister introduce किया है, इस bill को general discussion करती है, सारी की सारी लोग सभा, राजय सभा बैठके, एक committee को दे दिया जाता है, committee उसको बारे में discussion करती है, पूरा का पूरा, उसके हर एक clause को समझने कोशिश करती है, कि आखिर इस bill में क्या लिखा गया है, और फिर consideration, हमने, पिछले कुछ दो-तीन lectures में पढ़ा है, कि voting होती है, एक-एक clause पर voting होती है, फिर उसको closure कर देते हैं, पहले motion होता है, substantive motion, फिर discuss होता है उस topic के बारे में, फिर उसके बाद उस motion को खतम कर देते हैं, closure motion, वो जो होता है, वो consideration का part होता है, काफी लंबा है, 6-6-2-3-3 महीने भी चल सकता है, ज़रूरत पढ़ने पर, but it takes like 1-2-2-3-4-5-10 days, कितना भी सामय लग सकता है इस के अंदर, यह जब पूरो का पूरा, basically, original legislative procedure है, वो second reading ही है, ठीक है, उससे पहले तो बाज की तो formality है, third reading, अब सब discussion होने के बाद, third reading का सिर्फ और सिर्फ यह मतलब होता है, कि बैट कर vote कर रहे होते हैं, वो उस bill के उपर, यह third reading होगी, तो voting है, it's more like voting, कि वही सब discussion होगा है, चलिए आज हम इस कानून के बारे में, how many eyes and how many nose यह पूछ लेते हैं, तो ज़्यादा लोगों ने हाँ बोल दिया, तो फिर basically वो bill हो जाता है, pass, and the moment that bill is passed, in one house, किसी भी house का process है, दूसरे वाले house के अंदर, same to same procedure, फिर दुबारा से follow किया जाता है, फिर दुबारा से दूसरा house, first reading में, उसके title को बता दिया जाएगा, closure motion किस प्रकार से होता है, begin कैसी होती है discussion, उन सब को follow करके, दूसरा house भी पूरा का पूरा same process follow करता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का, और उसके बाद bill को कर देता है, pass, यह दोनों pass कर देते हैं, फिर president के पास bill चला जाता है, and president basically इसको ऐसे, बहुत ही अच्छी तरह से उसके उपर sign कर देते हैं, sign का मतलब president का, कि ascent of the bill हो गया, bill ascent हो गया, तो मतलब bill actually में कानून बन चुका है, first reading, ठीक है, क्या करें, an ordinary bill can be introduced in either house of parliament, किसी भी house में, अब यह याद रखते जाएंए, कुछ bill है, जो कि सिर्फ लोगसभा में introduced होते हैं, okay, prelims की नजर हमारी रहेगी हमेशा, such a bill can be introduced either by a minister or any other member, ठीक है, यानि कि, ordinary बिलेक ऐसा bill है, जो कि ordinary है, पुलकुल किसी भी house में कर दो, लोगसभा में introduced कर दो, राजय सभा में कर दो, कोई भी minister कर सकता है, कोई भी private minister कर सकता है, nothing special about it, member, जो कि introduce करना चाहता है, ask for the leave of the house, अर्थार, permission of the house, पूछेंगे, permission of the house का मतलब speaker की permission होती है, यह निये कि पूरे house से पूछना पड़ रहा है, speaker से पूछा जाएगा, speaker will be like, introduce, introduce, when the house grants leave to introduce the bill, the more of the bill introduces it by reading its title and objectives, proposal introduce करें करिये आप, राजनाथ सिंग जी को permission दे दी, defense का एक नया bill introduce करना था, तो ओम बिरला जी लोग सभा के speaker हैं, राजनाथ सिंग जी वहाँ के काउंसिल ओफ मिनिस्टर के cabinet minister से, वहाँ पर बैठे हैं, उन्होंने पूछा, मैं डिफेंस पर एक bill introduce करना चाहता हूं, ओम बिरला जी बोलेंगे कि चलिए कीजिए आप एक bill introduce कर दीजिए, leave of the house मिल गई राजनाथ सिंग जी को, he will take the, जो उन्होंने document बनाया है अपना team के साथ मिलके, वो उसका title पढ़ेंगे, ये defense production procurement bill मिलको introduce करना है, उसके objectives बता देंगे, done, ये हो गया first reading, done हो गया इसके बाद, later no discussion on the bill takes place, कोई discussion नहीं करेगा, सबको बस पता चलिए कि ऐसा नया bill आ रहा है, the bill is published in the Gazette of the India, Gazette of the India एक legal document होता है, Government of India का, तिर, Government of India उसके अंदर, उसको publish करते हैं, वो weekly आता है, तो याद रखे, एक बार इसको website पर जा कर देखिए, ताकि आपको पता चल जाए, ये चीज है क्या, Gazette of India, and my question to you is that, who publishes it, और कौनसी ministry, it'll be surprising to you, कि ये कौनसी ministry publish कर रही है, क्योंकि इस ministry का, कोई logic बनता नहीं है, गजट को publish करने का, publish तो usually information और broadcasting से संब्दित होना चाहिए, तो आपको ये जानना है, कि Gazette कौनसी ministry publish करती है, एक बड़ा छोटा सा prelims question है, this will definitely come one way or the other, एक दिन में आने वाला है किसी भी दिन, कि Gazette कौनसी ministry publish करती है, have a look at it, Gazette weekly publish होता है, जिसके अंदर government, it's a legal document of government, अगर जरूरत पड़ते हैं, तो इसको बीच में भी publish कर जा सकता है, उस समय इसको extraordinary gadget कह दिया जाता है, gadget के अंदर ये bill publish कर देते है, और इस चीज़ को कहते हैं first reading, if a bill is published in the gazette before the introduction, leave of the house to introduce the bill is not necessary, the introduction of the bill and its publication in gadget constitute the first reading of the bill, ये समझो, इस sentence को याद करो, कि first reading of the bill क्या कहते हैं, let me reframe a question of prelims to you, what is the first reading of the bill, statement A, introduction of the bill, statement 2, publication in the gadget, और उसके बाद option दे दिया, both A, both B, both A and B, only A, only B, both A and B, इस प्रकार से आप याद रेखेंगे कि जो first reading है, उसमें publication in the gadget is also involved, जो कि usually दिमाग से skip हो जाएगा, कि क्या लेना देना, गजेट का हमारे पार्लिमेंट से, बट येस, इसका लेना देना होता है, अब आजाते हैं second reading पे, which is tremendously, now, यह actually में legislative procedure है, it forms the most important stage in the enactment of the bill, इतनी important है, कि इसकी खुद की sub-stages है, यानि कि stage of general discussion, committee stage और consideration stage, अच्छा, इसमें कहने का क्या मतलब है, कि जैसे ही जो bill है, अब introduce हो चुका है, और gadget में publish हो चुका है, अब क्या करेगी, जैसे लोगसभा में हम लोगसभा का example ले रहे हैं, कि राजनात सिंग जी ने एक bill introduce किया है, defense के बारे में, stage of general discussion में क्या होगा, कि लोगसभा में बैठके बातचीत करेगे, bill का एक clause पढ़ा जाएगा, उसके उपर कुछ-कुछ viewpoints दिये जाएगे, general discussion चल रही है, कोई ऐसा detail नहीं है, फिर उसके बाद जल्दवाजी में फिर एक दूसरा, अगें, यह सब उसी प्रकार से हो रहा है, जो कि हमने पहले पढ़े थे, motion, closer motion, यह जो कहना में, substantive motion, यह उसी से संबंदित है, इसलिए पढ़ाये गए थे, वो dictionary words जो थे, कि क्या हो रहा है, यह जो voting का process होता है, यह motion pass होगा, चलो भी बात कर लिए इसके बारे में, आपने यह discussion हो चुका है, चलिए, again, the only way to learn it, so that you can actually solve the questions in the prelims, is to watch, is to watch, एक लोगसभा का session देखिए, इसके बाद, इस class के बाद, एक लोगसभा का session देखो, बिल पास होने का, live होता है, उनका परसारण आपको दिखेगा, कि पता चल जाएगा, कि ठीक है, and then once you remember it, दुबारा कभी जिन्दगी में नहीं आत भूलोगे, दूसरा, फिर committee stage, अच्छा, यह committee stage नहीं दिखेगी, ठीक है, committee stage का क्या मतलब होता है, कि, क्योंकि 540 लोग बैठ के, कुछ खास discussion तो नहीं कर पाएंगे, so what happens is that, लोकसवा क्या करती है, उस bill को, जो bill introduced किया राजनात सिंग जी ने, और अच्छा, क्योंकि भी opposition वालों का भी तो, opposition वाले भी member of parliament है, वो भी उतने ही महत्वपूर्ण है, जितनी government महत्वपूर्ण होती है, तो एक committees बिठाई जाती है, committee में क्या होता है कि 10, 15, 20 लोग होते हैं, जिसमें ruling party के भी लोग होंगे, government के भी लोग होंगे, और साथ में क्या कहते हैं, opposition party जो होते हैं, उनके भी लोग होंगे, तो ये 15, 20 लोगों को, ये bill दे दिया जाता है, कि आप इसको analyze कीजिए, अब वो शिद्दत से बैठ कर, अपने office में discussion करते हैं, bureaucrats होते हैं, वहाँ पे अपने जो cabinet, secretariat के जो लोग होते हैं, then they discuss each and every point, in that committee, वो committee finally बना कर, एक report दे देती है, तो आप समझें, दो प्रकार सा system होगा, आप लोग सभा के MP है, अब आप बैठे थे, सबसे पीछे बैठे हुए थे, आप ने देखा कि राजनाथ सिंग जी ने एक नया law introduce कर दिया है, bill introduce किया है, law introduce नहीं किया, bill introduce कर दिया है, आप ने title सुना पहली first reading में, पता चल गया, अब gadget of India में print भी हो गया, आपको ये पता चल गया, कि ये कानून आने, ये bill आने वाला है, ठीक है, अब दुबारा से पहले दिन stage of general discussion होई, तो stage of general discussion में आप बाते कर रहे थे, बता रहे थे, अच्छा clause बताना आप अच्छा नहीं नहीं, उसमें कुछ changes आप suggest करेंगे, government को, कुछ government मानेगी, कुछ नहीं मानेगी, detail में करने के बाद, आप एक report बनाएंगे, आप एक report बनाएंगे, और फिर सदन के सारे लोगों को दे देंगे, कहना मैं submit कर देंगे, ये इस bill के उपर report है, दूसरी situation ये थी, कि आप committee के member नहीं थे, तो अब आप committee के member नहीं है, तो आपको सिर्फ वो report बिलेगी, आप report पढ़के देख लोगे, छोटी मदलबा राम से, पचास पन्ने का लैसे कि बिल था, आपने सिर्फ और 15-15 पन्ने में जो report थी वो पढ़ ली, आपने अपना मन बना लिया, कि आप इसको support करेंगे ये नहीं करेंगे, and then the consideration stage, consideration stage क्या होता है, हर एक जो clause होता है, discuss होता है और उस पर voting होती है, कि ठीक है ये voting है, okay done, agreed, not agreed, not agreed, इस पर agreed, इस पर not agreed, consideration stage, ये तीन stages पास होती है, second reading की, जो कि basically पूरे के पूरे बिल को detail में discussion करती है, इसके बाद आजाता है, third reading, which is technically only confined to acceptance and the rejection of the bill as a whole, and no amendments are allowed, as the general principle underlying the bill have already been scrutinized during the stage of the second reading, second reading में complete, focused, detailed discussion, amendment, agreement, जो भी चीज़ पर rejection है, वो पूरी की पूरी हो चुकी है, सारी की सारी लोकसभावत के दौरा, सारे के सारे committees के दौरा, so जब third reading आती है, तो आप more or less सिर्फ voting की बात बची हुई है, अब आपके सामने जो speaker होंगे, वो ये बात करेंगे कि क्या इस bill को पास करना है या नहीं करना है, तो अब आपको यहाँ पर amendment नहीं suggest करनी, अब आप यह नहीं कहेंगे कि सर, bill ठीक है वाट इसमें एक बदलाव गर सकते हो, अब आप उसको changes नहीं होंगे, अब आपका मन क्योंकि तब तक इस पूरे के पूरे process में बन चुका होना चाहिए, कि आपको यह बिल पूरा पसंद है या पूरा ना पसंद है, तो यहाँ पर सिफ yes or no बचा है बिल के बारे में, अब बिल वोट के लिए डाल दिया जाता है, third reading का मतलब क्या है, this was actually followed in the making of the constitution also, ठीक है, constitution बनने में भी यही process हुआ था, जो first reading थी, वो इसी परकार से एक simple सी reading थी, फिर second reading, detailed reading, एक एड़े साल तक जो चलती रही, और last में 14 November को third reading start हुई थी, 14 November 1949 को, और वो 26 November को फिर basically finally pass कर दिया गया था, जो बिल, उसके बाद जैसे ही वो पास कर दिया constituent assembly ने, तो जो वो constitution bill है, वो constitution act बन चुका था, then it becomes the constitution itself, similarly अब यहां पर आप voting करेंगे, majority लोगों ने हां भर दिया है, तो यह bill मान लिया जाएगा, पास, this bill is authenticated by the presiding officer, presiding officer अब इसके उपर sign कर देंगे, यह कहके कि हाँ, यह हमने पास कर दिया है, लोगसभा ने पास कर दिया है, and it is transmitted to the second house for consideration and approval, और वो bill फिर उसके बाद दूसरे house को भेज दिया जाता है, यानि कि अगर हम लोगसभा में थे, तो अब राज्यसभा को भेज दिया गया, and the राज्यसभा क्या करेगी, will follow the same process of the first reading, फिर वो वहाँ पर उस समय basically दुबारा से पढ़ेंगे उसको, फिर दुबारा से gadget में करेंगे, फिर दुबारा से second reading होगी, committee discuss करेगी, consideration की जाएगी, और उसके बाद then third reading में वो वोट करेंगे, and in case राज्यसभा ने भी पास कर दिया, then it is deemed to be passed by both the houses, either with or without amendments, ठीक है, तब जाके इसको प्रेजिदेंट के पास भेज दिया जाएगा, bill in the second house also passes through all the three stages, that is the first, second and the third reading, ठीक है, अच्छा, अब ये वाली बात पर यहाँ पर prelims की, अब अपना prelims वाला दिमाग खोलो की क्या होगा, तो लोग सभा ने पास कर दिया यह, ठीक है, पूरा का पूरा legislative procedure फॉलो करके, अब यह आगया राज्यसभा में, राज्यसभा के पास total चार option, total चार option, यह हो गया, तो मतलब बिल पास हो गया, अब प्रेजिडेंट साइन कर देंगे, कानून बन गया, simple बात है, कोई complex नहीं है, कोई बिलकुल confusion है, दूसरा क्या है, इट में पास दे बिल, राज्यसभा ने यह सोचा, कि आपने बिल अच्छा बनाया था, लेकिन इसमें यह दो बदलाओ, हम लोगों ने decide किये हैं, check कर लीजी अगर आपका मन है तो, if you want it, तो कर लीजीए, ठीक है, एक यह वाली situation होगी, इट में reject the bill altogether, एक तो यह बिल को reject ही कर देंगे, पास नहीं किया राज्यसभा ने, राज्यसभा बोले कि नहीं हो नहीं, तुमने किया हमें पसंद ही नहीं आया, majority ने वोट किया, एंद राज्यसभा ने बेसिकली पास ही नहीं होगी बिल, तीसरी है situation, चौथी, राज्यसभा वाले बेटे हैं, सारे के सारे Member of Parliament बोले हमें काम करना ही नहीं है, हम नहीं करते, बोलो क्या करोगे, चार situation यह exist होती है, पहले वाला, अगर उन्होंने पास कर दिया तो खतम, फिर यह बिल हो गया है law, अब तो सिर्फ और सिर्फ प्रेजिडेंट के साइन है, वो हो ही जाते हैं, उसमें घबराने का ज़्यादा मुद्दर हैता नहीं है, ठीक है, law बन गया, दूसरा, इट में पास दा बिल with amendments, और रिटरन इट तो फर्स हाउस for reconsideration, यहाँ पर देखें क्या खेल हो सकता है, यहाँ पर दूसरे हाउस के पास, लोगसाबा के पास वापिस बिल गया, लोगसाबा ने amendment देखी, अगर लोगसाबा कहती है कि okay, these amendments are okay, तो फिर लोगसाबा को दुबारा से process follow नहीं करना है, ठीक है, फिर दुबारा से यह नहीं कि अब नहीं amendment आई है, इस amendments को भी discuss किया जाए, इन amendments को भी pass किया जाए, consider किया जाए, voting किया जाए, नहीं, लोगसाबा बिलाई कि ठीक है, done, we accept your amendment, अगर मान लिया, accept कर लिया, तो बिल पास हो गया, और वो बन गया law, अगर लोगसाबा बोली, no, हमें तुम्हारी amendment नहीं पसंद है, एक तो यह situation होगी, amendment नहीं पसंद है, अब अटक गया, वही, राज्यसाबा ने पास तो किया है, लेकिन amendment के साथ किया है, लोगसाबा ने पास किया है, लेकिन बिना amendment के पास किया, तो इसका मतलब दो different kind of bill पास किये गए हैं, ठीक है, दूसरा, राज्यसाबा ने बिल की amendment रोज्यसाबा नहीं भेजी, रिजेक्टी कर दिया, यह दोनों situation, इनक situation का मतलब होता है, deadlock, यह deadlock create हो गया, अब इस situation में क्या किया जाए, लोगसाबा ने पास कर दिया, राज्यसाबा ने नहीं किया, लोगसाबा ने पास कर दिया था, राज्यसाबा ने पास किया है, लेकिन amendment के साथ, और लोगसाबा कह रही है, हमें यह amendment नहीं माननी है, राजे सभा बोले की तो हम तो amendment के बाद ही पास कर रहे हैं दोनों के दोनों situation में हो गया है lockdown ऐसी deadlock situation में, lockdown वाली situation में क्या किया जाएगा, ठीक है and राजे सभा, it may not take any action thus keep the bill pending इसके बारे में आते हैं, ठीक है सबसे पहले, second house passes the bill without any amendment or the first house accepts the amendment suggested the bill is deemed to have been passed, same is sent to the president यह तो first situation हो गई, जो हम रिपीट कर चुके हैं कई बार second house, pass the bill without amendments बिना amendments के भेज दिया, तो पास हो गया है amendments के साथ भेज दिया और लोकसभा ने मान लिया कि भाई, amendment हुमारी है, तो इन दोनों situation में bill president को भेज दिया जाएगा if the first house rejects the amendment ठीक है, reject कर दी लोकसभा ने, हमें amendment नहीं माननी है second, rejects the bill altogether और second house does not take any action for six months, a deadlock is deemed to have taken place यह वाली जो situation है, it may not take any action does keep the bill pending, अगर यह छे महीने तक ऐसे कर दिया तो यह total तीन situation हो गई है deadlock की, ठीक है, तीन situation पहले वाली, जब राज्यसभा ने amendment करके भेजा है, लोकसभा ने amendments को reject कर दिया है, ठीक है deadlock, दूसरा, राज्यसभा ने bill ही pass नहीं किया, deadlock तीसरा, राज्यसभा ने छे महीने तक कुछ किया ही नहीं bill पे, तीन situation हो जाएंगी deadlock की, ऐसी situation में, when it comes to ordinary bill, specifically याद रखिये, when it comes to ordinary bill, तो एक joint sitting बठाई जाएगी houses की, if the majority of the member present in the voting, joint sitting में लोकसभा और राज्यसभा के सब के सब लोग बैठे हैं, इखटे vote करेंगे वो, ठीक है, इखटे vote करेंगे, bill is deemed to have been passed by both the houses, जैसे ही वो इखटे vote करेंगे, तो bill pass हो जाएगा, दोनों के दोनों के दुवारा, joint sitting बहुती जादा rare होती है, ठीक है, rare in the sense कि पिछले 70 सालों में, सिर्फ तीन बार joint sitting की जुरुत पड़ी है, अब तक, ठीक है, एक बार जो डौरी prohibition बिल है, 1960 में, तो वो लोकसभा ने पास कर दिया, राज्यसभा मन्तब राज्यसभा मानने को तयार नहीं, तो फिर एक joint sitting बुलाएगी, joint sitting में, usually लोकसभा के पास majority है, पांसो पचास, पांसो तरतालिस member है लोकसभा के पास, तो usually, जब joint sitting होती है, तो लोकसभा prevail करती है, ठीक है, चलिए, देखे nevertheless, किसी वाली में, जब amendment नहीं मानी, राज्यसभा ने जब बिल को reject कर दिया, और राज्यसभा ने छे महिने तक कोई action नहीं लिया, तो फिर joint sitting करवाने के बाद, joint sitting में जो result आएगा, वो final है, अगर joint sitting में पास नहीं हुआ, तो bill cancelled, और joint sitting में पास हो गया, तो भाई, फिर last stages पे, ascent of the president, president के पास भेज दिया जाएगा, president उसके उपर sign करेगा, every bill after being passed by both houses of parliament, either singly or at a joint sitting, is presented to the president for his ascent, it's as simple as that, सरल बात है, कोई confusion ही नहीं ना, और it is so much fun to understand this, इसके तीन alternative है, अब president के पास तीन alternative आगे, president पहले तो क्या है, sign कर दी भाई, इस president ने, president बोला, ठीक है, मैं राश्च्पती हूँ, this is my job, I am the parliament in itself, I will sign all this bills, sign कर दिया, दूसरा, he may withhold and he may return the bill for reconsideration of the house, ठीक है, जैसे ही president sign करेंगे, bill बन जाएगा, law, immediately, president का sign, bill is equal to law, bill is equal to act, सरल बात है, ठीक है, situation में, जब वो reconsideration के लिए भेज सकते हैं, bill को जरूरत पढ़ने पर, वो reconsideration के लिए भेजेंगे, दुबारा से, अगर लोकसभा और राज्यसभा ने पास कर दिया उस bill को, then, अब compulsory है, now, he will have to sign it, he will have to give an assent, दुबारा में, ये नीचे वाला option ही खतम हो जाएगा, दुबारा में, सिर्फ और सिर्फ, he may give, only one option बचेगा, he may नहीं, he have to give assent to the bill, एक बार reconsider होने के बाद, जो bill आया है, इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता है, कि प्रेजिडेंट ने reconsideration के लिए भेजा है, तो उन्होंने amendment कर दी, तो अब प्रेजिडेंट को ये नया bill मिला है, क्या नहीं, amendment की, इसका मतलब नहीं है, कि नया bill होगा, फिर से reconsider करो, नहीं, बिना amendment के भेज़ दिया, तो भी कोई नहीं है, प्रेजिडेंट को बेसिकली, उसके बाद, असेंट देना ही पड़ेगा, must give his assent to the bill, यानि कि प्रेजिडेंट एंजाइल, only a suspensive veto, एक पल के लिए bill को suspend तो कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, कि उसको completely ही छोड़ दे, और जरूरत पढ़ने पर he may withhold his assent, बैट जाएं, प्रेजिडेंट जी बोले, नहीं sign कर रहा मैं, तो क्या करोगे, in generally, प्रेजिडेंट ऐसी हरकते नहीं करते हैं, राश्पती, जो भी कोई बिलाता है, वो उनके छोड़ दो, जस्ट वो prelims के लिए याद करना है, मिनिस्टर, जो मिनिस्टर होते हैं, जो मंतरी होते हैं, वही बेसिकली बिल को introduce करते हैं, ठीक है, कानून उनको ही बनाना होता है, वही government है, government अपनी policy, एक plan करती है, एक vision होती है government की देश को ऐसे चलाना है, उस vision को सच लाने के लिए वो कानून बनाते हैं, so only ministers, usually जब भी आप देखेंगे, लोग सभा, राज्य सभा में जो bill introduced हो रहा है, वो ministers के दुआरा किया जाता है, ministers first reading, कहने का मतलब है कि वो उस दिन house में announce कर देते हैं कि this is the bill I want to introduce, और उसके बाद उसको gadget में print करा देते, गजट में print करा दिया, यह हो गया first reading का, अब second reading है detailed, इसमें थोड़ा सा जो दूसरे opposition वाले members है, उनका भी थोड़ा participation है, discussion होता है पहले दिन general discussion है, चोटा सा bill के बारे में समझने के लिए कि क्या bill है, फिर उसके बाद वो एक committee को दे दिया जाता है, लोगसभा की committee को, क्योंकि लोगसभा में introduce हुआ तो लोगसभा की committee को दे दिया गया, उस committee के अंदर हर एक प्रकार के जो MP हैं, वो सब के सब हैं, opposition वाले भी हैं, ruling वाले भी हैं, they discuss it, point to point, clause to clause, जितनी detailed discussion हो सकती है, team के साथ मिलकर, वो discussion करते हैं, जब वो discussion complete हो जाती है, तो ये committee एक report produce कर देती है, house के लिए, house के लिए मतलब कि सारे ये सारे member of parliament उस report को पढ़ सकते हैं, and then, उस bill को clause by clause consider किया जाता है, clause by clause consider करने का मतलब है कि पहला clause, house speaker बोल देगा, ये clause है, बताओ कुछ किसको क्या बोलना है, किसको क्या कहना है, फिर उसके बाद उसका सामने, आप agree करते हैं, या नहीं करते हैं, yes or no, shall we pass it or shall we not pass it, अगर majority ने बोल दिया, हाँ, तो जो speaker होगा, लोगसभा का, उस sign करेगा, उसको authenticate करेगा, ये bill हमाने, लोगसभा ने pass कर दिया, and then they send it to the Rajya Sabha, they start with the same procedure, वहाँ पर फिर से first reading होती है, फिर से second reading, अच्छा, अब ये बात ध्यान रखिए कि जो minister है, minister तो वहाँ पर भी introduce कर सकता है, राज्यसभा से start करोगे तो लोगसभा में दुबारा से process followगा, लेकिन अभी एसी direction में चलते हैं, अब राज्यसभा fit to fit same काम करेगी, दूसरे house के पास again, total 4 situation exist कर रही है, पहले वाली situation ये होती है, कि राज ये दोनों house जैसी pass कर देते हैं, president के पास bill जाता है, president sign कर देते हैं, it becomes an act, it becomes a law, दूसरी एक situation कभी कभी ऐसा rare भी हो जाता है, यहाँ पर लोगसभा में ruling party majority में है, राज्यसभा में opposition party majority में है, तो राज्यसभा basically उसको reject कर देती है, उस वाइसे वाले bill को, अगर reject कर दिया, या फिर कोई amendment suggest किये, और पहले वाला system count करते हैं, जिसमें amendment suggest किये, राज्यसभा ने pass तो कर दिया, लेकिन कुछ amendment भी दिये, बोले कि bill अच्छा है, ये बदल दीजिए, दो point, तो लोगसभा देखेगी, दोनों point बोले, ठीक है, done, yes कर दिया, yes कर दिया, तो bill pass, अब लोगस के अब दोनों की बन नहीं रही है, दूसरा, राज्यसभा बोली कि मेरे को pass ही नहीं करना है, तुम्हारा bill तुमने किया है, I, we don't do it, majority ने मना कर दिया, फिर हो गया deadlock, और तीसरे वाला, राज्यसभा ले गे, bill आया पास, और 6 महीने होगे, कुछ करके नहीं दे रहे उसके majority की जो, जिस परकार से present and voting में जो majority आईगी, simple majority, यानि 51, 50% plus 1, जैसे ही उसके बारे में vote करेंगे, वो yes or no का फैसल हो जाएगा, and that bill would be considered passed by both the houses, and it will be sent to the president, and that is it, president के पास, again, जो हमारे सामने हैं, यह हमने अभी-अभी option check कर ही लिए है, इतना सा simple सा तरीका होता है, ordinary bill को pass करन का, ठीक है, in general, इसमें जादा यह जो complexity है, इस सिफ prelims के लिए पढ़नी है, बाकी ordinary bill, लोग सभा में introduce होता है, पास करते है, लोहराज्य सभा भी पास करते है, और फिर प्रेजिदेंट के पास चला जाता है, 90% बिलों का यही खेल है, अब ordinary bill के बाद हमने सुना था, money bill क्या लिए भी, आर्टिकल 110, 110, यह money bill का आर्टिकल है, इस आर्टिकल से सम्मंधित कोई topic किसी bill में हो, तो उसको money bill कहा जाएगा, यह है, this is money bill, इस से ज़्यादा complex मत करो, ठीक है, what is a money bill, money bill is that bill, जो कि आर्टिकल 110 के अंदर mentioned topics के बारे में होता है, देखिए, आर्टिकल 110 of the constitution deals with the definition of the money bills, a bill is deemed to be a money bill if it contains only provisions dealing with all or any of the following matters, तो एक किसी भी bill को money bill सिर्फ और सिर्फ तब ही बनाया जा सकता है, it can only be considered a money bill, if यह जो point है, इन में से, या तो सारे के सारे, या कोई भी एक point उस bill के अंदर हो, उसको money bill कह दिया जाएगा, imposition, abolition, remission, alteration, regulation of any tax, तो किसी भी tax को लगाना, alter करना, abolish करने का, ऐसा कोई प्रावधान किसी bill में है, तो that would be considered a money bill, regulation और borrowing of money by the union government, यह याद करनी है, को याद करनी है, prelims में पूछा नहीं है इतना deep जाके, पर UPSC is running out of polity questions, and each and every year, either they jump to a very complex conceptual idea, और they jump deep into the polity, constitution के अंदर घुश जाते हैं, तो यह बात अब आपको, आपकी जिम्मेवारी है कि आप याद करें, कि 110 में money bill होने के लिए कौन-कौन सी चीज़े दी हुई है, custody of the consolidated fund of India, और contingency fund of India, appropriation of money out of consolidated fund of India, declaration of any expenditure charged on the consolidated fund of India, the receipt of money on account of consolidated fund of India, और public account of India, अभी आप इसमें confused होने वाले हैं, थोड़ी देर में, क्यों हो, क्योंकि आपने यहाँ पर छे में से, चार पॉइंट के अंदर consolidated fund of India लिखा हुआ है, राइट, छे में से, अगर हम देखें, तो चार पॉइंट पे consolidated fund of India, consolidated fund of India लिखा हुआ है, अभी आएगे confusion में बताता हो, आगे क्या होगा, well nevertheless, for now, just try to understand, money bill वो बिल होता है, जो कि article number 110 में mentioned topic से related हो, इन में से कोई भी चीज, अगर किसी बिल के अंदर है, तो that would be considered a money bill, अब money bill कौन होता है या नहीं होता है, इस चीज को नह speaker बताता है, ठीक है, generally वो यहीं देख के बताएगा, कि यह सारी की सारी चीजे हैं, कोई bill, कोई tax imposed हो रहा है, तो कोई tax imposed हो रहा है, तो speaker जो होंगे, वो money bill लिख देंगे उसके उपर, कि this is a money bill, ठीक है, इस परकार से system है, if a question arises whether a bill is money bill or not, the decision of the speaker is final, ठीक है, decision of the speaker is final, लोकसभा के speaker, याद रखिये, not raja sabha, only लोकसभा, सिफ लोकसभा के speaker का ही है यहाँ पर, money bill के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्या खास बात क्या इसमें, इसमें खास बात यह है कि इसमें राजसभा के पास ज़्यादा power नहीं है, ordinary bill में न बराबर का खेल था, जो लोकसभा करती थी, वही राजसभा करती थी, राजसभा पास न करें तो बिल अड़ गया, नहीं, पास होगा, money bill जो है, वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा का प्रेरोगेटिव है, इंडीड राजसभा के पास इससे सम्मंदित कोई खास power है भी या नहीं, अगर राजसभा इसको पास नहीं करेगी, तो इसको पास मान लिया जाता है राजसभा के द्वारा, लेट्स ट्राइट तो सिर्फ लोकसभा में इंटर्डूस होगा, इंटर्डूस होगा, यह money bill है या नहीं, इस बात को स्पीकर बताएगा, स्पीकर विल से कि this is a money bill or not, depending on the article 110 के वो 7 point है, वो देखेंगे कि इसमें से कोई भी, या तो सारे, या कोई भी एक point अगर इस bill के अंदर है, so this is a money bill, एंड अगर वो किसी चीज को money bill कह दे, इस चीज को challenge नहीं किया जा सकता, sometimes क्या होता है, कि कुछ लोग, कुछ इस परकार से system होता है, कि जैसे एक bill था, आधार से संबंदित bill था, ठीक है, आधार bill जो था, government के सामने समस्या ये थी, कि लोगसभा में उनके पास majority थी, लेकिन राज्यसभा में उनके पास majority नहीं थी, और ऐसा संभावना थी, कि राज्यसभा में जो opposition है, इस bill को रोकने की कोशिश करेगी, तो इस bill को आधार bill के अंदर, एक ऐसा provision add कर दिया गया, कि इसको money bill declare कर दिया, money bill, आधार वाले bill को, कि इसमें कोई tax collection का issue, उन्होंने कोई प्रावधान डाल दे, तो इसको के नाम है, speaker ने money bill declare कर दिया, तो राज्यसभा खतम, राज्यसभा का कोई रोल ही नहीं रह जाता, तो लोक्सभा majority है, ruling party की, राज्यसभा opposition की है, लेकिन money bill declare होते ही, राज्यसभा का रोल खतम, तो अब वो कुछ कर दिया जाता है, कभी-कभी, अब when a money bill is transmitted to Rajya Sabah for recommendation and presented to the president, speaker endorses it as a money bill, constitution एक special procedure लिखा हुआ है, क्या, सबसे पहले तो it can only be introduced in the लोक्सभा, simple, clear, that too on the recommendation of the president, दो criteria, prelims में याद रखोगे, कि सबसे पहले तो money bill अगर introduced होगा, तो उसको सिर्फ और सिर्फ लोक्सभा में, and on the ordinary bill में नहीं था ये, ordinary bill में recommendation नहीं चाहिए थी है में राश्पती जी की, यहाँ पे चाहिए, every such bill is considered to be a government bill, and can be introduced only by a minister, every such bill is considered to be a government bill, and can be introduced only by a minister, अफ specialty देखी ना, धीरे धीरे आपको specialty देखने लग रही है, कि भी money bill और ordinary bill में क्या-क्या फरक है, पहले तो सिर्फ लोग सभा में introduced होता है, फिर सिर्फ बिना recommendation of president होते ही नहीं है, which doesn't apply to ordinary, third, all money bills are government bills, all money bills can only be introduced by a minister, अब देखो, money bill जब पास कर देती है लोग सभा, जो कि अभी हमने पूरा का फूर्स reading, second reading, third reading का procedure देखा, तो अब गया है राजय सभा के पास, अब यहाँ पर जो राजय सभा के पास है ना, ordinary bill का concept नहीं लग रहा है, यहाँ पर कुछ और, देखिए, राजय सभा has restricted power, it cannot reject, bill reject ही नहीं कर सकती हो, मतलब कर दिया तो मानेंगे नहीं, कर दिया तो मतलब दे भी लाइक की, हमने सुना ही नहीं है पास कर दिया आपने, और amend a bill, amend भी नहीं कर सकती है, कोई amendment भी नहीं भेज सकते हैं, they cannot send even amendment, it can only make recommendation, लिख के बस सलह लिख सकते की, यार ऐसा कुछ बदला हो ले, ला सकते हो क्या आप, वैसे तो बिल तो आपने जैसे भेजा, हमने वैसे ही पास कर दिया, but we figured if you might add this, it would be very great, ऐसा बस recommend करेंगे, it must return the bill to लोगसभा, within 14 days, whether, with, और without recommendation, तो ordinary bill में, जो नीचे की जो तीन deadlock की situation थी, वो तीनों की तीनों हटा दी गई है, यहाँ पर money bill से, वहाँ पर ऐसा था कि, लोगसभा से bill जब राज्यसभा गया, तो वो छे महीने तक कुछ नहीं करते, तो deadlock होता था, यहाँ पर money bill जब राज्यसभा के पास जाएगा, 14 दिन के अंदर अंदर, आपको bill वापिस भेजना है, अगर आपने नहीं भेजा, तो हम मान लेगे कि पास कर दिया, खुद ही मान लेगे, वो वाली बात है कि मान लेगे कि पास कर दिया, फोन नहीं किया तो दोस्ती तूट गई, ऐसी सिस्टम में हो जाएगा, यहाँ पर it cannot reject or amend a money bill, ना राज्य सबा के पास गया, ना वो reject कर सकती है, ना वो amend कर सकती है, वो सिफफ़ पास कर सकते हैं, बस recommendation यह बस इतना ही है, सलहा का, सलहा ले सकती है, राज्य सबा सिफफ सलहा दे सकती है, मानी बिल के ऊपर, beyond that इनका कोई लिना देना नहीं है, लोगसभा can either accept or reject all of the recommendation, अगर recommendation लिखी है, सला लिखी है, राज्य लोगसभा चाहे तो मान लेगी, नहीं मानेगी, तो भी, मतलब कोई फरक ही नहीं पड़ता है, लोगसभा ने accept कर दिया, recommendation bill is deemed to pass, लोगसभा does not accept any recommendation, bill is then deemed to have passed by both the houses, ठीक है, तो यह simple सी बात है, कि technically money bill सिर्फ और सिर्फ न, लोगसभा को pass करना होता है, बस, इसमें आपको prelims की नजर से यह देखना है, कि क्या-क्या होता है, लोगसभा ने pass कर दिया, राज्य सभा के पास 14 हैं दिन का समय, only 14, 14 के बाद नहीं, अगर 14 दिन तक राज्य सभा ने कुछ नहीं किया, तो bill considered passed, अगर राज्य स से ने बलो, छोडो इसको, pass, उनको लगा कि ठीक है, ले लो इसको, pass, अच्छा सला दिया इस बार, रख लो इसको, तो भी pass, in every situation, money bill is completely prorogative of the लोगसभा, राज्य सभा has no role to play into it, ठीक है, राज्य सभा does not return the bill, within 14 days, bill is deemed to have been passed by both the houses, that लोगसभा has more powers than राज्य सभा with regard to a money bill, इसम अगर लोगसभा से pass हुआ और राज्य सभा से reject हुआ है, तो bill फस किया फिर हो, फिर तो अब deadlock हो चुका है, loud two houses बुलाओ फिर दुबारा से, joint sitting विठाओ, when a money bill is presented to the president, अच्छा money bill के context में क्या होता है, आपने अभी बात किया कि जो money bill है, वो introduce government ने किया है, तो तभी government महावना exist नहीं करता है, it's kind of a legal, it's not even a loophole, it's just a circle which exists which is non usable, तो जब president होता है, he either give his assent to bill और withhold his assent to bill, but cannot return the bill for the reconsideration, देखिये, money bill में लोगसभा की कितनी ज़्यादा power दी गई है, इसमें president भी reconsideration के लिए नहीं भेज सकता, president भी सिफ ordinary bill को भेज सकता है, try to understand, अच्छा, president के पास द power दे रखी है, या तो president bill के साथ तीन चीजे करता है, sign करता है, या assent को withhold कर लेता है, या फिर reconsideration के लिए भेज देता है, money bill आया, तो ये reconsideration को option ही नहीं है, withhold his assent है और assent वाला है, अब withhold his assent छोड रखा है, legally withhold his assent है, question अगर prelims में पूछा जाए, तो सोचना कि president can withhold his assent for the money bill, legally exist करता है, okay, this is a prelims trick, okay, लेकिन, practically speaking, जो law उसकी ही permission से introduced किया गया था, उसको वो क्यों assent करने से रोकेगा, तो सारे money bill हमेशा president sign करते ही करते हैं, कोई chance नहीं होता है, normally the president give his assent because it was introduced in the parliament with his prior permission, simple बात है, अब आजाते है, money bill से, एक जो third type का, right, उसके बाद चौथा तो constitutional bill है, which we know to amend the constitution, जिसका एक अलग से procedure दे रखा है, हमारे article number different 368 के अंदर, right, अब हम specifically, जो third version आगया, financial bill, अच्छा, financial bill में category को समझने के लिए, समझिये, कि money bill is a financial bill, ठीक है, financial bill तीन टाइप के होते हैं, number one money bill, number two financial bill one, number two financial bill three, ठीक है, तो money bill is just one special kind of financial bill, finances, यानि revenue expenditure, अब revenue expenditure होता, तो money सही है, पैसे सही होता है, तो ये classification को समझने की कोशिश करो, क्या system, बड़ा confusing सा है, परन्तु देखोगे तो इतना भी नहीं है, हम सबसे पहले पढ़ते हैं, ordinary bill के बारे में, ordinary bill वो होता है, जो कि पैसे से संबंदित नहीं होता है, और समीधान के संशोधन से संबंदित नहीं होता है, मतलब सारे bill ordinary bill है, इसके अलावा एक समीधान से संशोधित है, उसको direct होता है, वो constitution से amend कर रहा है, that is it, अब इसके अलावा एक और bill है, money से related, तो सबसे पहले वो जो money से related है, यानि finances से related, revenue और expenditure से related, इसमें तीन प्रकार के bill आते हैं, दो प्रकार के आते हैं, sorry, number one money, और number three financial, financial itself is divided into financial one and financial two, ठीक है, क्या-क्या फरक है इसमें, money bill वो bill होता है, जिसके अंदर article number 110 वाले topic हो, ठीक है, और financial bill वो होते हैं, जिसके अंदर article number 117 वाले topic हो, 117 provision 1, clause 1, financial bill 2, 117 clause 3, financial bill 2, क्या फरक क्या, इसके अंदर यह देखो, अगर यहाँ पर देखोगे, तो इसमें सबसे पहले फरक भी यही निकलेगा, देखे, इसके अंदर अगर हम फरक देखेंगे, क्या होगा, कि money bill is kind of a financial bill, यानि every money bill is a financial bill, however, every financial bill is not a money bill, money bill का simple criteria, 110 में जो लिखा हुआ है, वही होना चाहिए, या तो सब उसमें included है, एक भी topic included है, तो money bill हो जाएगा, दूसरा, financial bill one कौन सा होता है, money bill वाले topic, plus consolidated fund of India से related, और topic, इसमें plus money bill से related issue होते है, money bill के तो होंगे ही होंगे, और भी issues सम्मदित है, तो उसको financial bill, and financial bill 2 वो होता है, जिसमें money bill से related कोई issue ना हो, और उसके अलावा सारे issue, no issues related to the article number 110, anything else, article 110 के अलावा कोई भी financial issues है, तो वो financial bill 2, article 110 के अलावा, और कुछ-कुछ और भी issues है, वो financial bill 1, आईए इसको देखते हैं, confusion होने की संभावना नहीं है, financial bill are those bill that deals with fiscal matters, that is revenue or expenditure, ठीक है, लेकिन constitution specifically इस bill को एक technical form में use करता है, पहले तो क्या, तीन kind के होते हैं, money bill, article number 110, financial bill 1, article number 117, clause 1, and financial bill 2, article number 117, clause number 3, तो ये दोनों articles के बारे में आप एक बार याद रखेंगे, 117.1 and 117.3, ठीक है, ये दो article हैं, जो कि हमारे दो परकार के financial bills के बारे में बात करते हैं, 110 money bill के बारे में बात करता है, और 117 financial bills 1 और financial bills 2 के बारे में बात करता है, ठीक है, Classifications imply that the money bills are simply a species of financial bill Money bill एक परकार का financial bill ही होता है वो statement को इस परकार से बोलेंगे Every money bill is a financial bill Whereas every financial bill is not a money bill Simple statement है They are also certified by the speaker of loksabha As money bills, the financial bill 1 and 2 on the other hand have been dealt with the article 17 तो ये जो है certification कौन ले रहे है Speaker of the loksabha अब specifically यहाँ पर जो प्रिलिप्स में question पूछा जाएगा ना वो ये पूछा जाएगा कि आखिर ये दोनों financial bill का difference क्या होता है money bill से What exactly is the difference? That is the key here, right? चली उसको देख लेते हैं So, यहाँ पर इस sentence को फिर से याद करो Only those financial bills are money bills which contain exclusively those matters which are mentioned in article 110 of the constitution Article 110 के जो matters है वो जिस भी bill में है उसको money bill register कर दिया जाएगा authenticate कर जाएगा speaker के द्वारा Now, let us see what is financial bill 1 क्या आखता है That contains not only any or all the matters mentioned in article 110 But also others matter of general legislation यानि कि plus money bill Plus money bill वाले तो issue है इसके अंदर article 110 वाले issues है कोई problem नहीं है उसके साथ साथ general legislation के भी issue है तो इसको financial bill credit किया जा सकता है A bill that contains a borrowing clause but does not exclusively deal with the borrowing तो जो bill exclusively borrowing से deal करता है तो borrowing अभी हमने देखा कि article 110 में लिखिया है तो जो exclusively borrowing से deal करेगा वो तो हो जाएगा money bill पर तो एक ऐसा bill जो की borrowing से भी deal करता है और उसके साथ extra और भी कई सारे से उसके अंदर provision है उसको हम बोल सकते है financial bill 1 क्या similarity क्या है दोनों के दोनों can only be introduced in लोकसभा राज्यसभा में कोई भी नहीं कर सकते बोथ of them can be introduced only on the recommendation of the president ये similarity है money bill और financial bill वन के अंदर दोनों के दोनों लोकसभा के ही है bill और कहीं के नहीं है और दोनों के दोनों सिर्फोर सिर्फ recommendation of president के उपर ही आते है interestingly बात ध्यान को याद को रखिएगा ठीक है दूसरा बाकी जो process है वो ordinary bill वाला है इसके अलावा ऐसा नहीं है कि इसको राज्यसभा reject नहीं कर सकती अमेंड नहीं कर सकती beyond that बस this is just only trick एक ही trick है कि आएगा लोकसभा में पर राज्यसभा का इसके उपर बराबर का हक होता है in case of disagreement with the house president can summon a joint sitting of the two houses to resolve the deadlock ठीक है तो जब आएगा same to same process ordinary bill वाला exact same to same procedure है ठीक है अच्छा अब दूसरा financial bill 2 financial bill 2 contains provision involving expenditure from consolidated of fund of India but does not include any of the matters mentioned in article 110 यानि minus money bill consolidated fund of India से related issues है बस वो चार issues नहीं है जो कि article 110 में है तो ऐसी चीज़ को हम कहते है financial bill 2 बस इतना ही है और कुछ नहीं है it is an ordinary bill technically all respects it is governed by the same legislative procedure which is only applicable to ordinary bill बस इसमें एक ही special feature है कि it cannot be passed by the either house of the parliament unless the president has recommended to that house the consideration of the bill कहने का क्या मतलब है आप जब bill को pass करने का process देख रहे थे तो first reading होती है और second reading होती है second reading तीन सब उसमें सब उसके अंदर सब रीडिंग के अंदर divided है पहली general discussion दूसरा committee और तीसरा consideration तो जो यह consideration का process है यह जब तक president recommend नहीं करेंगे financial bill 2 के बारे में तब तक allowed नहीं होता है यही speciality है only special feature it cannot be passed by either house of the parliament unless the president has recommended to that house for the consideration of the bill hence financial bill 2 can be introduced in either house of parliament recommendation of the president is not necessary for its introduction now this is tremendously stupid system whichever they have developed and why they have developed is no logic behind it क्यों? क्योंकि यह बड़ा confuse करने के लिए इसका और कोई काम नहीं है बस हम लोगों को confuse करना है एक है money bill यह है इनका सब से special bill ठीक है 110 article में जो भी चीज़े लिखी गई है साथ चीज़े लिखी गई है वो सारी की सारी या उसमें से कोई भी एक अगर किसी bill के अंदर आती है तो उसको कह सकते हैं money bill ठीक है money bill कह देंगे specialty है लोग सभा में ही introduced होगा president की recommendation पर introduced होगा raja सभा has no powers at all as far as the money bill is concerned except वो recommendation दे सकते हैं और वो भी लोग सभा के उपर है माने ना माने ठीक है nothing to on it more importantly president भी इसको reconsider नहीं करवा सकता है president को भी बस इस पर basically sign ही करने होते है क्योंकि उनकी recommendation से आते होते तो sign करते है तो money bill तो बन गया भई exclusively लोग सभा का prerogative इसके बाद आता है financial bill 1 इसमें specialty है क्या होता ये लोग सभा में introduce है आता ये भी president की recommendation से है इसके अलावा जो process है वो सारा का सारा बस फिर आ जाए तका ordinary वाला फिर सब ordinary bill बन दे फिर उसके बाद कोई खास चीज नहीं है राजय सभा चाहे तो cancel कर दे नहीं कर दे इसके बाद है financial bill 2 financial bill 2 is an ordinary bill इसके अंदर कोई खास बात नहीं है इसके अंदर सिर्फ एक special खास बात है कि इसको consider जब किया जाता है वो second reading का consideration का part है वो तभी किया जाता है जब president recommend करते है president की recommendation के बिना आप इसको consider नहीं कर सकते है लोगसभा या राजय सभा के अंदर चाहें लोगसभा में introduce कर दो चाहें राजय सभा पूरा ordinary bill है complete सिर्फ एक special बात है consideration वो जो second reading की जो last stage है उसको president की permission चाहिए introduce बिना president के कर सकते हैं आप आप बिलको कर दो introduce house में first reading कर वालो second reading कर वालो committee से discuss कर वालो कोई issue नहीं है but while considering that house president will first recommend पहले president बताएंगे कि चली आप कर ली जे consider तब उसके बास बस ये special बात है money bill क्या है वो है जो इसके अंदर सिर्फ और सिफ 110 के जो provisions है वो financial bill क्या है 110 के कोई है और उसके साथ सथ general legislation के भी है और financial bill 2 क्या है consolidated fund of India से related जो भी चीज 110 में नहीं है बाकी सारी की सारी financial bill 2 होती है that is it इतना ही है ये है हमारे total हमने दो परकार के bill देखे है financial bill और money bill जो पास होते है money bill हमने ordinary process देख लिया है complete कैसे होता है उसके बाद money bill का सबसे ज़्यादा special provisions है money bill का ठीक है उसके बाद हमने financial bill के दोनों के दोनों process technically ordinary bill की तरह है completely लेकिन financial bill 1 में एक खासियत है कि उसको सिफ लोग सभा में president की recommendation पर ही introduce कर सकते है बाकी system ordinary bill का follow करेगा financial bill तो है ही ordinary bill complete ordinary bill है कहीं भी करो लोग सभा करो राजे सभा करो कोई समस्या नहीं है बस एक special बाद दे रखिये इसके अंदर कि यह जो consider किया जाता है इसको वो सिर्फ और सिर्फ president की recommendation पर किया जाता है यह जितने भी bill है यह सब सब simple majority पर पास हो रहे है सब के सब सारे के सारे इसमें से सिर्फ और सिर्फ एक bill है जो कि constitutional amendment bill है जिसमें special majority के आउशकता पड़ती है बाकी यह सारे के सारे bill दिन रात ऐसे ही कानून हमारे देश के अंदर बनते रहते हैं अब एक बार एक छोटी सी चीज और देख लो जाते जाते joint sitting क्या होती है joint sitting is an extraordinary machinery provided by the constitution to resolve a deadlock जब भी situation deadlock की बन जाती है जो कि अभी हमने discuss किया क्या कै situation कौन-कौन सी situation है if the bill is rejected by the other house तो राजय सभा ने पास किया था लोग सभा ने reject कर दिया लोग सभा ने पास किया था राजय सभा ने रहा deadlock हो गया एक दूसरा if house have finally disagreed as the amendments to be made in the bill लोग सभा ने पास किया था राजय सभा ने amendment कर के पास किया बोले ये amendment करो and the house said की नहीं करनी हमको deadlock हो गया if more than six months have elapsed from the date of the receipt of the bill by other house without the bill being passed राजय सभा ने पास कर दिया था छे महीने हो गए लोग सभा ने पास नहीं किया लोग सभा ने पास कर दिया था छे महीने हो गए राजय सभा ने पास कर दिया ये तीनों situation हमें एक create करती है एक situation जिसको कहा जाता है deadlock इस dead lock को खतम करने का एक तरीका बनाये गया है joint sitting of the two houses जिस दिन दोनों के दोनों house इखटे बैठेंगे कमाल की बात देखिए कि money bill में ये हो नहीं सकता है money bill के अंदर कैसे बैठेंगे money bill में तो joint sitting हो नहीं सकती money bill में तो राजय सबा कुछ भी करती रहे फरक ही नहीं पड़ता है तो यहाँ पर अब आप prelims के question को देखिए कि कैसे frame कर सकते हैं money bill में joint sitting नहीं होती उसी परकार से constitutional amendment act के अंदर भी joint sitting नहीं हो सकती है तो यह जो है यह सिर्फ और सिर्फ ordinary bill और financial bills के लिए होती है पहली बात तो यहाँ पर आगई चलिए जब भी यह deadlock होगा president can summon both the houses to meet in a joint sitting for deliberating and voting on the bill अब it must be noted कि यह सिर्फ और सिर्फ ordinary और financial bill के उपर act होता है money bill और constitutional amendment के उपर joint sitting नहीं हो सकती है तो अगर आपने कभी सुना कि joint sitting हो रही है तो आपको पहले से ही पता है कि या तो financial bill होगा या फिर basically ordinary bill होगा money bill और constitutional amendment पे तो नहीं हो रही है तिसरा in case of money bill लोकसभा has overriding power while a constitutional amendment bill must be passed by each house separately अगर constitutional amendment bill block हो जाता है तो फिर वो block हो जाता है फिर वो खतम है उसको मतलब अगर एक ने पास कर दिया दूसरे ने पास कर दिया तो इट का मतलब it will not get passed it has to be passed by both the houses separately ये important criteria याद रखो money bill सिर्फ लोकसभा को पास करना है राज्यसभा करे ना करे ordinary bill दोनों house में से अगर deadlock होगे तो joint sitting से पास कर वा लेगे financial bill joint sitting चे constitutional bill की एक important feature है it has to be passed by both the houses separately ठीक है in reckoning the period no account can be taken of the period ठीक है जो 6 महीने का समय है वो session का समय होता है अगर प्रोरोग हो रखा और adgen हो रखा तो उसको account नहीं करेंगा अब देखिए if the bill has already lapsed due to the dissolution of the लोकसभा no joint sitting can be summoned ठीक है अगर bill lapse हो गया है तो फिर joint sitting नहीं होगी but the joint sitting can be held if the लोकसभा is dissolved after the president has notified his intention to summon a sitting मतलब कि कहने का क्या मतलब है कि bill था lockdown हो गया था लोकसभा ने पास किया था राजय सभा ने पास नहीं किया था ठीक है अब president ने summond कर दिया कि joint sitting होगी president के कहने के बाद लोकसभा dissolve होगी तो कोई problem नहीं है आने पर अब joint sitting होगी ठीक है क्योंकि president पहले से बोल चुके है अगर president ने बोला नहीं है और लोकसभा dissolve होगी तो फिर वो bill lapse होगया कोई जुरुरत नहीं है ठीक है after the president notifies his intention to summon a joint sitting none of the houses can proceed further with the bill अब खताब वही पर pause हो जाए अब joint sitting पर ही बात होगी यह simple सी बात है president ने बोल दिया joint sitting अब तुम discussion बंद करो होगया तुमारा जितनी डिस्कस करना चाते थे यहाँ अचा यह prelims का question है and this will come one day or the other तो इसको ध्यान से सुनो देखो जब भी joint sitting होती है तो सबसे पहले उसको preside कर दिया speaker of the house ठीक है speaker of the house speaker of the loksabha और joint sitting ना loksabha के rule से चलती है राज्यसabha के rule से नहीं चलती है first of all मतलब कि loksabha को इसमें primacy है सारी joint sitting में joint sitting में usually जीती है सबसे पहले तो लोकसabha और राज्यसabha की joint sitting पर speaker preside करता है पहली बार दूसरा अगर speaker नहीं है तो deputy speaker of loksabha preside करेगा तो अगर deputy speaker of loksabha अवेलिबल नहीं है तो deputy chairman of राज्यसabha preside करते है तब instead of the chairman of the राज्यसabha which is very weird this is tricky understand this the speaker of the loksabha presides over a joint sitting of the two houses and deputy speaker in his absence ठीक है if deputy speaker is also absent from a joint sitting then the deputy chairman of राज्यसabha presides trick वाली बात ये है कि भई speaker कर रहा है अगर speaker नहीं है तो deputy speaker कर रहा है और deputy speaker नहीं है तो अगर हम राज्यसabha में जान नहीं वाले थे तो हमने chairman को क्यों नहीं चूज किया vice president है वो अगर vice president राज्यसabha को chair कर रहे है तो आप joint sitting में नहीं करते but no this is very trickly and interesting क्यों क्योंकि इन चारों में से speaker और deputy speaker chairman और deputy chairman इन सब में से सिर्फ यही है जो कि house के member नहीं होते only vice president is not speaker भी house का member होता है और deputy speaker भी house का member होता है deputy chairman भी house के member होते है यह हम presiding officers में पढ़ चुके हैं तो जब joint sitting होती है तब उस समय vice president ची चुट्टी कर लेते हैं कि अब मैं नहीं मत्तब बता दे ना मेरे को क्या क्या हुआ था क्या चलता है joint sitting में तो this is a very very interesting fact which UPSC will one day or the other is gonna put you into frame क्योंकि कोई लॉजिक नहीं बनता इस चीज का if he is also absent such other person may be determined by the members present joint sitting presides over the meeting अगर यह तीनो गायब हैं तो भी vice president को नहीं बुलाएंगे फिर यह खुद चुन लेंगे joint sitting है देल चूज की भी किसको preside करना है लोगसभा जहां पर आ जाती है तो वहां पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो प्रतिनिधी है जो select होकर, elect होकर आया house का ही member है उसी को ज़्यादा primacy दी जाती है when it comes to लोगसभा इंदी राज्यसभा sometimes or the other क्योंकि वो indirectly elected है तो वहां के जो chairman है वो basically house के member नहीं है तो भी allowed है बड़ा प्यारा सा question है चुप चाफ से चुप के बैठा हुआ है and one day UPSC is going to ask you this related to the membership of the presiding member जो कि अजीब है थोड़ी सी थोड़ा सा मतलब complexity है जानके speaker और deputy speaker लोगसभा के वो लोगसभा के ही member होते है ठीक है तो जैसा कि मैंने बताया भी था आपको एक बार कि 543 में से technically तो 542 ही basically member of parliament है बाकि एक तो permanent speaker बना दिया गया deputy speaker as a ordinary parliament लोगसभा का member ही काम करता है उसको कोई फरक नहीं है only on the day उसको speaker का काम करना ही become speaker nothing else बाकि उसको वो substitute भी नहीं है वो even उसके subsidiary भी नहीं है speaker के कोई लेना देना नहीं एक दूसरे का बस speaker का वो है जरूरत पढ़ने पर मैं speaker बन जाओंगा that is it इंद राज्यसभा जो chairman है वो ex-officier है उसका election ही नहीं करना पड़ता speaker का और deputy speaker यह सब elect होकर रहते है normal अबना जो procedure है लोगसभा में chairman का election vice president का होता है और जो vice president है he is the ex-officier chairman of the राज्यसभा यह है और यह interesting enough he is not a member of लोगसभा तो sorry राज्यसभा तो राज्यसभा में जो member है 245, 245 ही रहते हैं plus one यानि कि 246 लोग हो जाते हैं राज्यसभा के अंदर when we add the chairman and जो deputy chairman है हाँ यह इस 245 में से निकलता है it's tricky तो joint sitting में बड़ा प्यारा सा it's a very sweet question which will one day ask which will be asked one day or the other focus करके रखो इसके उपर joint sitting को speaker of लोगसभा नहीं मिला deputy speaker of लोगसभा यह भी नहीं मिला तो अब jump chairman के उपर नहीं किया गया vice chairman of राज्यसभा के उपर कर दिया गया and then अगर vice chairman of राज्यसभा भी नहीं मिला तो फिर मिलके discuss कर लेते हैं वताओ भी किसको करना है तुमको आज कर लेते हैं अच्छा यह जो बात थी क्या बात है quorum again quorum of the house is the 10% one tenth of the total तो सारे के सारे मिला के अपना इसके पचपन राज्यसभा का है और हमारा पच्चिस इसका यह है तो 80 लोगों का quorum बन जाता है हाँ 80 लोगों का quorum है हमारा जो total joint sitting का है it is governed by the rules of procedure of लोगसभा not of राज्यसभा joint sitting में लोगसभा के रूल चलते है if the bill is in dispute is passed by a majority तो बस bill passed हो गया normally the लोगसभा with greater number wins has rare है 1950 से लेके आज तक सिर्फ तीन बार joint sitting हुई है Dory Prohibition Bill Banking Service 1977 में और Prevention of Terrorism Bill 2002 में ये तीनों के तीनों पास किये गए थे joint sitting of the bill के द्वारा right this is what the legislative procedure of the our constitution of our parliament is इसके साथ साथ हमने अभी अभी एक notice किया था कि जब हम second reading कर रहे हैं second reading कर रहे है तो बीच में general discussion के बाद GD के बाद एक committee stage आती है right जो कि actually में कानून बनाने में सबसे important stage यही है सारे के सारे जो हमारे कानून बनने नो वो इसी stage पर बन रहे है in the lecture number 31 we will discuss about the parliamentary committees ये होती क्या है ये parliamentary committees क्या होती है which of them are most powerful one कौन सी standing committee है ये हम comparison करेंगे ये हमने पढ़ा था cabinet committees के context में cabinet committees जो कि हमारे जो cabinet ministers है total 22 है इसमें cabinet ministers उन में से 3-8 लोग मिलकर एक committee बना ले थे है particular issue को discuss करने के लिए उसी प्रकार से Parliament के अंदर भी parliamentary committees होती है these are actual places where democracy या फिर basically लोकतंत्र या discussion, debate, argument और ये जो चीजे जो होती है वो असली में यहां हो रही है बाकर जो जो न्यूस्पेपर हेडल है इन है वो तो ऐसी चल रही है असली में ये जो ये parliamentary committees क्या होती है we'll discuss in the article number 13 article number 13 नहीं lecture number 13 article number 13 कौन सा है ये भी बता दे ना मुझे इस comments के नीचे ठीक है what is the article number 13 क्यों मेरा बर्थरेट थर्टेंथ हो आता है तो इसलिए में जानना चाहत हू कि आपको article number 13 है या नहीं है ये टेलिगराम चैनल है वेर you can find the PDFs of all these also you can connect with me we also do voice church to clear your doubts and this is the social media where I would really really want you to join because I really really need you to know and connect with me I'll see you in the lecture number 31 have a nice day जाद कि रहीं है